मिठाईयों के बाद कुछ दुकाने लोहे की चीजों की हैं, कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की, लड़कों के लिए यहां कोई आकर्शन नहीं है, वे सब आगे बढ़ जाते हैं, हामीद लोहे की दुकान पर रुख जाता है, कई चिम्टे रखे हुए है. दादी के पास चिम्टा नहीं है, तवे से रोटिया उतारती है, तो हाथ जल जाते हैं, अगर वह चिम्टा ले जाकर दादी को दे, तो कितनी प्रसंद होगी, फिर उनकी उंगलिया कभी न जलेगी, गर में एक काम की चीज हो जाएगी, खिलोने से क्या फाइदा, व्यर्थ म पैसे खराब होते हैं, जरा देर ही तो खुशी होती है, फिर तो खिलोनों की और कोई आँख उठा कर नहीं देखता, या फिर गर पहुंचते पहुंचते तूट फूट कर बरबाद हो जाएगे, चिम्टा कितने काम की चीज है, रोटिया तवे से उतार लो, चुले में सेक कोई आग मांगने आए, तो चटपट चुले से आग निकाल कर उसे दे दो, अम्मा बेचारी को काँ फुरसत है, कि बाजार जाए, और इतने पैसे ही काम मिलते है, रोज हाथ जला लेती है, आमित के साथ ही आगे बढ़ गए है, सबील पर सब शर्बत दी रहे है, देखो कितने लालची है, इतनी मिठाईया ली, मुझे किसी ने एक भी न दी, उस पर कहते हैं, मेरे साथ चलो, मेरा यह काम करो, मेरा वह काम करो, अब अगर किसी ने कोई काम करने को कहा, तो पूछूंगा, खाए मिठाईया, आपका मुह सडेगा, फोडे फुसिया निकलेगी, आ मेरा बच्चा, अम्मा के लिए चिम्टा लाया है, कितने अच्छा लड़का है, इन लोगों के खिलोने पर कौन ही ने दुआये देगा, बड़ों की दुआये सिधे अल्ला के दर्बार में पहुँचती है, और तुरंट सुनी जाती है, मेरे पास पैसे नहीं है तो क्या, म ठीक बताओ, ठीक ठीक पांच पैसे लगेंगे, लेना है तो लो, नहीं तो चलते बनो, तीन पैसे लोगे। यह चिम्टा क्यों लाया बुद्दू, इसका क्या करेगा। जरा अपना बिस्तितो जमिन पर गिराओ, सारी पसलिये चूर-चूर हो जाए बच्चु की। तो यह चिम्टा कोई खीलोना है। खीलोना क्यों नहीं है, अभी कंदे पर रखा बंदूख हो गई। हाथ में ले लिया फकीरों का चिम्टा हो गया। चाहू तो इससे मंजीरे का काम ले सकता हूँ। एक चिम्टा जमादू, तो तुम लोगों के सारे खिलोनों की जान निकल जाए। तुमारे खिलोने कितना ही जोर लगाए। मेरे चिम्टे का बाल भी बाका नहीं कर सकते। बाहदूर शेर है मेरा चिम्टा। मेरी खंजरी से बटलोंगे, दो आने की हैं। मेरा चिम्टा चाहे तो तुमारी खंजरी का पेट फार डाले, बस एक चम्डे की जिल्ली लगा दे, डब डब बोलने लगी, जरासा पानी लग जाए तो खतम हो जाए। मेरा बादूर चिम्टा आग में, पानी में, आंधी में, तूफान में बड़ डटा रहेगा। चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया, लेकिन अब पैसे किसके पास धरे हैं? फिर मेले से बहुत दूर निकल आए हैं, धूप तेज हो रही है, घर पहुचने की जल्दी है, बड़ो से जिद करें, तो भी चिम्टा नहीं मिल सकता। हामिद है बड़ा चालाग, इसलिए उसने अपने पैसे बचा रखे थे, और उने तीन तीन चार चार आने पैसे खर्च किये, पर कोई काम की चीज न ले सके, हामिद ने तीन पैसों में रंग जमा लिया, सची तो है, खिलोनों का क्या भरोसा, तूट फूट जाएंगे, हा हामिद को इन शर्टों को मानने में कोई आपत्ती न थी, चिमटा बारी-बारी से सब के हाथ में गया, और उनके खिलोने बारी-बारी से हामिद के हाथ में आए, कितने खूपसूरत खिलोने थे, रास्ते में महमुद को भूख लगी, उसके बाप ने केले खाने को दिए, बनाया। उसके अन्यमित्र मुह ताकते रह गए। यह उस चिम्टी का प्रभाव था। ग्यारह बजे सारे गाउं में हलचल मच गई। मेले वाले लोट आए। मौसीन की चोटी बहन ने दोड़कर भिष्टी उसके हाथ से चीन लिया और मारे खुशी के उचली। तो मिया भ समीन पर या ताक पर बैट नहीं सकते। उनकी मर्यादा का विचार तो करना ही होगा। दिवार में दो खुटियां गाडी गई। उन पर लकडी का एक पट्रा रखा गया। पट्रे पर कागस का एक कालीन बिचाया गया। वकिल सहब राजा भूच की भाती सिहासन पर भिर पंखा भी न हो, बांस का पंखा आया और नूरे हवा करने लगा। बालूम नहीं, पंखे की हवा से या पंखे की चोट से वकिल सहब स्वर्ग लोग से मृत्यू लोग में आ रहे। और उनका माठी का चोला माठी में मिल गया। फिर बड़े जोर शोर से मातम हुआ। और वकील साहब की अस्थियां धूरे पर डाल दी गई। अब मिया हामित का हाल सुनिये। अमीना उसकी आवाज सुनते ही दोड़ी और उसको गोद में उठा कर प्यार करने लगी। सासा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वह चौकी। यह चिम्टा कहां से लाया? मैंने मोल लिया है। कई पैसे में? तीन पैसे दिये। यह कैसा बे समझ लड़का है कि दोपहर हुआ कुछ खाया न पिया। लाया क्या चिम्टा? सारे मेले में तुझे और कोई चीज न मिली जो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया? तुम्हारी उ रोध तुरं सनेह में बदल गया। बच्चे में कितना त्याग, कितना सदभाव और कितना विवेक है। दूसरों को खिलोने लेते और मिठाई खाते देख कर इसका मन कितना ललचाया होगा। इतना जब्त इससे हुआ कैसे? अमीना का मन गदगद हो गया, वह रोने दामन फैला कर हामित को दुआएं देती जाती थी और उसकी आँखों से आशो की बड़ी बड़ी बूंदे गिर जाती थी।